नमस्कार, मैं रविकांत, देख रहे हैं Jhakas Bharat. अभी हमारे साथ हैं BJP के प्रवक्ता, राष्ट्रीय प्रवक्ता गुरु प्रकाश जी। इनसे कुछ सवाल रहेगा बीबीसी को लेकर, नीतीश जी को लेकर और उपेंद्र कुशवाहा को लेकर। पहले बीबीसी के लेते हैं कि तमाम विपक्ष ने ये कह दिया है कि BJP, ईडी और सीबीआई का इस्तेमाल पूरी तरह से करे, सप्ताह भर से यही खबर चल रही है।
देखिए, जो काम विपक्ष का कोई नेता नहीं कर पाया, जो काम राहुल जी नहीं कर पाए, वो काम मुझे लगता है कि सीबीआई और ईडी बहुत ही बखूबी तरीके से कर रही है। अब बीबीसी का मुद्दा क्या है? अब मुझे तो कई बार ये बात सुन करके हँसी भी आती है कि वही कांग्रेस है जिन्होंने बीबीसी पे बैन लगाया था, और अभी जो हो रहा है वो ट्रांसफ़र प्राइसिंग को लेकर के हो रहा है, डाइवर्जेंट ऑफ प्रॉफिट्स को लेकर हो रहा है। बीबीसी ने टैक्स के संबंध में कुछ गड़बड़ी की होगी, ऐसा इनकम टैक्स को लगता है, तो इनकम टैक्स के लोग वहाँ सर्वे करने गए थे। अब इसको इतना बढ़ा चढ़ा करके दिखाना, मुझे लगता है कि कांग्रेस के लोगों को, विपक्ष के लोगों को भारत के संवैधानिक संस्थानों पे भरोसा नहीं है। देखिए, ये जो ट्रेंड है, ये ट्रेंड ठीक नहीं है। आप चुनाव हारते हैं, आप चुनाव आयोग पे प्रश्न चिन्ह खड़ा करते हैं। सुप्रीम कोर्ट में आपके मन मुताबिक कोई वर्डिक्ट नहीं आए तो सुप्रीम कोर्ट खराब है, ईडी सीबीआई खराब है, मीडिया खराब है, संविधान खराब है, तो कौन ठीक है? जो विदेश में है वो ठीक है और जो देश में है ये खराब है। ये आपकी औपनिवेशिक मानसिकता है, इस मानसिकता से निकलने की आवश्यकता है।
BJP को 100 सीटों पर रोकने के लिए नीतीश का, नीतीश जी का कहना है कि कांग्रेस अगर साथ दे तो हम रोक लेंगे। आपको कैसा लगता है इस पे?
देखिए, ना नौ मन,
अगर विपक्ष एक हो जाए तो भाजपा डाउन।
अरे विपक्ष एक ही ना था, ना नौ मन तेल होगा ना राधा नाचेगी। इसी प्रकार से नीतीश जी का सपना कभी पूरा नहीं होने वाला है। कुढ़नी में विपक्ष अलग अलग था क्या? एक ही था। क्या हुआ, नीतीश जी हारे कि नहीं हारे? गोपालगंज में विपक्ष अलग अलग था क्या? एक ही साथ था। हारे कि नहीं हारे? मेयर, डिप्टी मेयर का चुनाव हुआ, उपचुनाव हुआ, सब में नीतीश जी हारे हैं। तो मुझको लगता है कि नैतिक रूप से शून्य व्यक्ति, अपराध भ्रष्टाचार का बोलबाला अभी है। अभी हम लोग के संज्ञान में आया कि पटना के निकट, पटना के समीप फतुहा में मर्डर हुआ है, पांच पांच लोगों पे गोलियां चली हैं। ये लॉ एंड ऑर्डर इस प्रकार से लड़खड़ा गया है और नीतीश जी क्या कर रहे हैं? समाधान यात्रा पे निकले हैं और समाधान यात्रा में कुर्सी फेंकी गई है इनके ऊपर। तो बिहार की जनता समझ गई है कि ऐसे असंवेदनशील व्यक्ति को मुख्यमंत्री बना के रखने में कोई भलाई नहीं है। जो आदमी गरीब, वंचित, शोषित, पीड़ित के देहांत पे कहता है कि पियोगे तो मरोगे, यह संवेदनशीलता की पराकाष्ठा है। नीतीश जी संभल जाइए, थोड़ी नैतिकता का परिचय दीजिए। आपका तो ठगने का इतिहास रहा है। आपने जॉर्ज फर्नांडिस साहब को ठगा, आपने दिग्विजय सिंह साहब को ठगा, आपने शरद यादव जी को ठगा, आपने लाइन से लोगों को ठगने का काम किया है। बिहार के लोग अब आपके छलावे में, आपके भ्रम में नहीं आने वाले।
कांग्रेस भरोसा करेगी नीतीश जी?
जयराम रमेश बोल तो दिए हैं। जयराम रमेश तो तंज कसते हुए नीतीश जी पे बोले कि भाई दल बदलुओं पे हमको भरोसा नहीं है, कांग्रेस पूछ नहीं रहा है, जयराम रमेश पूछ नहीं रहे हैं। आंध्रा में इतना बड़ा रैली हुआ था बीआरएस का, वो बुलाया नहीं इनको, तो कहाँ से सपना देख रहे हैं? भाकपा माले के मंच पे जाते हैं और तरह तरह की ख्याली पुलाव पकाते हैं। आपका ना तो संगठन है, ना नेतृत्व है, ना नीति है, ना नियत है। जो है आपका वो है आपका एक फेल्ड ट्रैक रिकॉर्ड। आप एक नैतिक संकट से गुजर रहे हैं, नेतृत्व के संकट से गुजर रहे हैं। उपेंद्र कुशवाहा आपके बारे में कुछ बोल रहे हैं, बिहार के लोगों में आपकी विश्वसनीयता बिल्कुल नहीं रही है। तो मुझे लगता है आपको पुनर्विचार करने की आवश्यकता है।
आखिरी सवाल, जीतन राम मांझी ने अपने बेटे को मुख्यमंत्री बनने की मतलब काबिलियत को कहा है, महागठबंधन में तेजस्वी यादव से ज़्यादा काबिल हैं, इसको BJP कैसे देखती है? एक तो अभी दलित कार्ड हुआ चल रहे हैं मांझी जी उसको।
नहीं, देखिए ऐसा है कि हमारे देश में लोकतंत्र है, राजतंत्र नहीं है। लेकिन महागठबंधन के लोगों को यदि लगता है कि महादलित समाज का कोई व्यक्ति इतना प्रतिभावान है, इतना पराक्रमी है, तो बिल्कुल निश्चित रूप से आपको आगे बढ़ाना चाहिए। अब महागठबंधन और ख़ास तौर की राष्ट्रीय जनता दल के लिए ये लिटमस टेस्ट है। आप अपने आप को सामाजिक न्याय का पुरोधा कहते हैं, तो बिहार की सत्ता लालू जी के परिवार के आगे सौंप करके सामाजिक न्याय का उदाहरण पेश करिए। यदि आप में हिम्मत है, आप में नैतिक शक्ति है, तो इसका परिचय दीजिए ना। निश्चित रूप से दलित का बेटा, महादलित का बेटा बिहार का मुख्यमंत्री बनना चाहिए, लेकिन मैं लिखित रूप से दे सकता हूं कि ये तेजस्वी यादव हो या नीतीश कुमार हो, उनके बस की बात नहीं है। इनको अपने परिवार और अपने आगे कुछ नहीं दिखता है।
चलिए, बात कर रहे थे हम गुरु पासवान जी से, जो BJP के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं। और भी तमाम खबरों में बने रहने के लिए आप Jhakas Bharat देखते रहिए। मेरा नाम रविकांत हुआ, धन्यवाद।